वेलकम टू जीरो से जिन्यस तक आज की स्पेशल वीडियो क्विज टेस्ट में हम आपसे पूछेंगे समन्ने ज्यान विज्यान और करेंट अफेयर्स के 25 इंपोर्टेंट नए सवालों को जो बिल्कुल आपके एक्जाम कोश्चन पेपर जैसा है सिंप्ली आपको इस 25 से सवालों में कम से कम बारत आंसर देना होगा तो ध्यान से खेलिएगा चलिए सुरू करते हैं पहला प्रस्न है लोक सभग की सद्यासता के लिए उमिद्वार की आयू कम से कम कितनी होनी चाहिए आपको जब आप सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकिंड का समय ज्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं तो आंसर सोचने के लिए समय सुरू होते हैं अब सही आंसर है, ओप्सन नबर C, 25 वर्स, कोशन नबर 2, हाल ही में कौन संग लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं? सवाल इंपोर्टेंट है, सही आंसर होगा, ओप्सन नमबर C, प्रादीप जोसे, कोशन नमबर 3, मेहर प्राथा का परचलन होता है? सही आंसर होगा, ओप्सन नमबर D, मुसल्मानों में, कोशन नमबर 4, लूनी नदी मुख्यता किस राज्य में बहती है? सही आंसर होगा, ओप्सन नमबर A, राजस्थान, कोशन नमबर 4, परधान मंत्री के त्याग पत्र देने या मिरित्यू की इस्तिती में, क्या करना पड़ता है? सही आंसर है, ओप्सन नमबर B, मंत्री परिशद भांग कर दी जाती है, कोशन नमबर 6, सही आंसर होगा, ओप्सन नमबर C, और अब सागर में, कोशन नमबर 7, राश्ट्री ये, बिकास परिशद का अध्याक्ष निम्न में से कौन होता है? सही आंसर है, ओप्सन नमबर A, परधान मंत्री, कोशन नमबर 8, आर्थिक बिकास की माप के लिए, निम्न में से कौन सी बेहतर माप है? सही आंसर होगा, ओप्सन नमबर A, राश्ट्री ये आए, कोशन नमबर 9, वार्षा रितू में, वायू मंडल में सबसे अधिक अंधरता मजूद रहती है? सही आंसर होगा, ओप्सन नमबर A, दो पहर के समय, कोशन नमबर 10, योजना आयोक के सदस्यों की संख्या कितनी होती है? सही आंसर होगा, ओप्सन नमबर D, सरकार की इक्छा अनुसार परिवार्थित होती रहती है? कोशन नमबर नेक्स्ट, और आपने अभी तक इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं करे हैं, तो आप अपने फोन की इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पे किलिक करके सब्सक्राइब कर लिजिए, और बेल आइकन को दवा देजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पर और करता है, धन्याबाद, आगे सवाल है, भारत में वीट आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, सही आंसर है, आप्सन नमबर ए, भारत के राश्ट्रपती के द्वारा, क्वेशन नमबर बारा, उलम्पिक के फाइनल तक पहुचने वाली प्रथम भारतिये महिला पलेअर कौन है, सही आंसर होगा, आप्सन नमबर ए, पीटी उसा, उलम्पिक के फाइनल तक पहुचने वाली प्रथम भारतिये महिला पीटी उसा हैं, क्वेशन नमबर तेरा, पांडू चेरी को भारतिये संगह में कब सम्मिलित किया गया, सही आंसर होगा, आप्सन नमबर ए, उन्निस सो चपन में, क्वेशन नमबर चौदा, राश्ट्रिये परसारन दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है, सही आंसर होगा, आप्सन नमबर ए, तेज़ जुलाई को, क्वेशन नमबर पंदर, राजस्थान में, माउंट आबू इस्तित दिलवारा, मन्दिर, विख्यात है, सही आंसर होगा, आप्सन नमबर बी, जैन वंदिर, काला है तो, क्वेशन नमबर 16, मात्रको की, इंटरनेशनल सिस्टम कब से लागू की गई थे, एसाई सिस्टम कब से लागू की गई थे, सही आंसर होगा, आप्सन नमबर ए, 1971 इस वेशे, क्वेशन नमबर 17, जिवास में की आयू ज्याद करने के लिए, परियुक्त रेडियो धर्मीता वाला तत्वा है, सही आंसर होगा, आप्सन नमबर डी, कारवन, फोर्टिन, क्वेशन नमबर 18, भारत की खोज के लेखक कौन थे, सही आंसर है, आप्सन नमबर सी, जवाहलाल नहरो, क्वेशन नमबर 19, हिर्दाय की धर्कन को नियांत्रित करने के लिए, इस्तमाल किये जाने वाला, उपकरन है, सही आंसर है, आप्सन नमबर बी, पेश मेकर, क्वेशन नमबर 20, पलासी के युद्ध में, सिराजु दौला के साथ, किसने विस्त्वागात किया था, सही आंसर होगा, आप्सन नमबर ए, मीड जाफ़र, और ये युद्ध, 1757 को हुआ था, क्वेशन नमबर 21, निम्न में से, कौन सा पदार्थ, अत्याधिक, कठोड तथा, अत्याधिक, तन्य होता है, सही आंसर होगा, आप्सन नमबर बी, टंगाश्टन, क्वेशन नमबर 22, चाइना मैं, सब्द का संबंध, किस खेल से है, सही आंसर होगा, आप्सन नमबर ए, किरकेट से, क्वेशन नमबर 23, डी आर डी ओ ने, हाली में, एले सी पर, निगरानी हेतु, एक ड्रोन तयार किया है, जिसका नाम, क्या है, सही आंसर होगा, आप्सन नमबर बी, भारत, क्वेशन नमबर 24, किस ने कहा था, डिल्ली अभी, दूर है, सही आंसर होगा, आप्सन नमबर ए, निजामुदिन ओ लिया, क्वेशन नमबर 25, कम्प्यूटर के बुनियादी सनरचना का विकास किया था, ये प्रस्ण पिछले वीडियो के क्यूपर यू में पूछे गए थे, और आप लोगों ने रिस्पॉंस तो दिये थे, आप सभी को कॉमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्याबाद, सही आंसर है, आपसन नमबर C, चॉल्स बैवेज, आपके लिए एक नए सवाल है, भारत का राष्ट्रिय गित, क्या है, यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं, तो सिंप्ली आपको कॉमेंट बक्स में जाना होगा, वहां पे लिखना होगा, क्यू फोरिव और इसके राइट आंसर, वीडियो पसंद आया, तो लाइक करके, अपने मित्र जनों में सेयर जरूर करिए, आप चाहे तो आई बटन पे किली करके, और भी वीडियोज को देख सकते हैं, आप हमरे सत रेगुलर रहिए, और रेगुलर सेल्फ है स्टड़ी करिए, क्योंकि सफालता आपको एक दिन में नहीं, लेकिन एक दिन जरूर मिलेंगे, और हमारे वीडियो से भी आपके एक्जाम में नीची तिरूप से प्रस्न पूछे जाएंगे, रेगुलर रहिए, अपना ध्यान रखिए, मिलता हूँ फिर अगले नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए, जय हिंद, जय भारत!